वीडियो देखने से पहले डिस्क्लेमर को अवश्य पढ़ लें। सब्सक्राइब करिए हमारी premium service, short term, medium term, long term, technical pick, portfolio management service. आप हमें मेल करें, व्हाट्सएप करें, डिस्क्रिप्शन में जाएं, RazorPay लिंक पर क्लिक करके सर्विस को तुरंत एक्टिवेट कर लें। सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, जिससे स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट अपडेट्स एंड न्यूज आपको मिल सके। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। अगर आप भी यूट्यूब चैनल क्रिएट करके अर्न करना चाहते हैं तो आप हमारी टेक्निकल टीम की हेल्प ले सकते हैं। हमें तुरंत संपर्क करें। प्रोडक्ट और सर्विस का एडवर्टीजमेंट हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से करें, यह बिल्कुल फ्री है। आज हम आपको एमएमटीसी लिमिटेड कंपनी के बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। कंपनी का कारोबार कैसा है, कंपनी फ्यूचर में कितना ग्रो कर सकती है, इसके बिजनेस मॉडल क्या हैं, कंपनी के शेयर्स खरीदने चाहिए या नहीं, कब खरीदें, कब बेचें, कितना मुनाफा होगा, इसके फंडामेंटल्स और टेक्निकल्स एनालिसिस भी करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। वीडियो को स्किप करके ना देखें, आधा अधूरा वीडियो देखकर कभी भी कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन ना लें, इससे आपको नुकसान हो सकता है। किसी भी स्टॉक में निवेश करने से पहले अपने खुद की भी रिसर्च जरूर करें। अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं इस स्टॉक के संबंध में तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दे दी गई हैं। आप हैं एमटीसी लिमिटेड की ऑफिशियल वेबसाइट में। यह भारत की सबसे बड़ी या विशाल अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक कंपनी है। एमएमटीसी लिमिटेड तीव्र गति से प्रगति पथ पर अग्रसर भारत की विशालतम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कंपनी है। यह गत साढ़े चार दशकों से अस्तित्व में है। भारत का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार घराना होते हुए यह अपने ही पुराने रिकॉर्ड से बेहतर कार्य निष्पादन करने में निरंतर प्रयासरत रही है। सर्वदा आगे बढ़ने बढ़ते रहने के लिए भावोत्रेक व उत्साह के साथ अवसरों की तलाश ने कॉरपोरेशन को वैभव की पराकाष्ठा पर पहुंचा दिया है। समर्पण और दृढ़ता की हमेशा गूंज रही है, जिससे एमएमटीसी को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया गया है। तो यह कंपनी जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार आ, करती है और सबसे बड़ी कंपनी है भारत की अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के क्षेत्र में। सरकारी कंपनी है, भारत सरकार का ही एक उपक्रम है। तो कौन-कौन से व्यापार करती है आपको जानना चाहिए। यह एक कृषि उत्पाद का व्यापार करती है, कोयला और हाइड्रोकार्बन, उर्वरक और रसायन, धातुओं और औद्योगिक कच्चे माल, खनिज, पीएमडी रिटेल, बहुमूल्य धातुएं, प्रोजेक्ट इंजीनियरिंग, एक्सपोर्ट्स एंड सामान्य व्यापार करती है।
यहाँ से आप इनकी एनुअल रिपोर्ट्स और एनुअल रिटर्न्स, डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी सभी के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब चलिए इस कंपनी में कैसे निवेश कर रहे हैं वो भी हम आपको बता देते हैं। ग्रो की वेबसाइट में जाएं, एमएमटीसी स्टॉक को सर्च करें। ट्रेडिंग कंपनी है ये। एक ही दिन में 5.15% का रिटर्न दे दिया इस कंपनी ने। वन वीक में 11.31% डाउन है। वन मंथ में 11.13% डाउन है स्टॉक। वन ईयर में 20.77% का शानदार रिटर्न दिया है। थ्री इयर्स में 65.41% का रिटर्न दिया है और फाइव इयर्स में 5.11% का रिटर्न दिया है। तो देखिए इस कंपनी में कैसे निवेश करें। कंपनी लगातार अप ट्रेंड में है और गिरावट भी हो रही है। तो चलिए इसका टेक्निकल चार्ट देखकर हम आपको बताते हैं कि अभी निवेश का मौका है या नहीं, किस प्राइस पर खरीदें जिससे आपको अधिकतम मुनाफा हो। तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि इस स्टॉक ने 200 MA और 50 MA दोनों का रेजिस्टेंस या सपोर्ट को ब्रेक किया है और काफ़ी नीचे ट्रेड कर रहा है। स्टॉक ने हाल ही में अपना जो आरएसआई है ओवरसोल्ड जोन को टच किया है और अभी इसका जो आरएसआई 41 है तो स्टॉक में खरीदारी कर सकते हैं कि उसको, क्योंकि स्टॉक अभी अप ट्रेंड में आना शुरू हो चुका है और फ्यूचर में इसमें एक अच्छी ग्रोथ आ सकती है। तो पोजीशन बनाइए और आपको टारगेट मिल सकते हैं 64.70 के लॉन्ग टर्म में। क्योंकि स्टॉक में बहुत बड़ी गिरावट हो चुकी है तो अब स्टॉक में जो लिमिटेड डाउन साइड ही जा सकता है, बाकी अप ट्रेंड में काफ़ी कुछ गुंजाइश है स्टॉक में, तो आप पोजीशन बना सकते हैं। इसके फंडामेंटल्स भी हम आपको बता देते हैं। 52 वीक लो 30 रुपीज़ का है और 52 वीक हाई 64.70 है। तो इस स्टॉक में 50% गिरावट हो चुकी है अपने 52 वीक हाई से, जो कि आपको खरीदारी का एक बेहतर मौका दे रहा है। मार्केट डेप्थ की बात करें तो बाय ऑर्डर क्वांटिटी 53.16% है और सेल ऑर्डर क्वांटिटी 46.84% की है। आज बायर्स हावी हैं इस स्टॉक में और सेलर हो गए हैं कमजोर। फंडामेंटल्स जान लीजिए इस स्टॉक के। मार्केट कैप है 6263 करोड़ की, एक मिड कैप कंपनी है। पी रेशो नहीं दिया है, पीबी रेशो 62.79 का है। तो बहुत महंगे वैल्यूएशन पर ये स्टॉक मिल रहा है क्योंकि पीबी इसका बहुत ही ज़्यादा है। रिटर्न ऑन इक्विटी इसका नेगेटिव है, ईपीएस नेगेटिव है, डिविडेंड यील्ड 0.50% की है, बुक वैल्यू 0.66 मात्र की है। फाइनेंशियल देखिए तो रेवेन्यू में गिरावट आई है मार्च 21 के क्वार्टर में। प्रॉफिट इनके सभी नेगेटिव में है। नेटवर्थ देखिए, नेटवर्थ मार्च 21 में बहुत बड़ी गिरावट हो चुकी है। ईयरली नेटवर्थ देखिए बहुत डाउन हो चुकी है 2021 में। इनके प्रॉफिट नेगेटिव हैं और बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव हैं। और रेवेन्यू जो है तेज़ी से ग्रो हुए हैं 2021 में, इनके रेवेन्यू बहुत तेज़ी से ग्रो हुआ है।
पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन MMTC लिमिटेड के नाम से है। मैनेजिंग डायरेक्टर श्री शुभांशु पांडे हैं। कंपनी स्थापित हुई 1963 में। एनएसई सिंबल MMTC है। MMTC Limited is an India based trading company. The company segment include minerals, precious metals, metals, agro products, coal and hydrocarbon fertilizers and general trade others. The company is engaged in trading agriculture products such as wheat. तो इन सब चीज़ों के या इन सब प्रोडक्ट्स की कंपनी ट्रेडिंग है और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी ट्रेड करती है ये। शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लीजिए। प्रमोटर्स के पास 89.93% की होल्डिंग है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके प्रमोटर हैं। रिटेल एंड अदर्स के पास 7.25% की होल्डिंग है और अदर एंड डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास 2.77% की होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड में इसमें कोई इन्वेस्टमेंट नहीं किया है। चलिए स्टॉक की क्या इवेंट्स हैं, क्या न्यूज है, वो भी हम आपको बता देते हैं। इवेंट्स देख लीजिए, एजीएम 29 दिसंबर 21 को हो चुका है इनका। न्यूज क्या निकल कर आ रही है आपको जानना चाहिए। MMTC PAMP aims to at rupees 1000 crore revenue from eastern region in five years. तो फाइव इयर्स में ईस्टर्न रीजन से 1000 करोड़, जो कि बहुत अच्छी खबर है। Stock market update, stock that hit 52 week highs in NSE in today's trade. तो बहुत अच्छी न्यूज निकल कर आ रही है MMTC के बारे में। चलिए इसके टारगेट क्या हो सकते हैं ये भी हम आपको बता सकते हैं। तो as on 24 February 2022 MMTC share price closed at 41.75 and we recommend strong sell for long term. Long term के लिए आप इसमें स्ट्रॉन्ग सेल करके चल सकते हैं और स्टॉप लॉस ले सकते हैं 57.33 and strong sell for short term भी है with stop loss of 47.47. We also expect stocks to react on falling important levels. तो शॉर्ट स्टॉक में जो है स्ट्रॉन्ग सेल रिकमेंड किया गया है, तो अगर आपकी पोजीशन है तो आप सेलिंग करके चल सकते हैं। स्टॉप लॉस भी दे दिया गया है, तो आप इस स्टॉक में सेल करके भी प्रॉफिट कमा सकते हैं। कंपनी जो है कृषि उत्पाद में ट्रेड करती है, जैसे गेहूं, चावल। तो ये गेहूं, चावल, मक्का, सोयाबीन, खाद्य चीनी, खाद्य तेल, दालें आदि में ये ट्रेड कराते हैं। MMTC लिमिटेड कृषि उत्पाद के व्यापार में एक वैश्विक कंपनी है जो अपने व्यापक आधारभूत विशेषज्ञता के साथ कृषि उत्पादों का व्यापार करती है। MMTC लिमिटेड अपने भारत में क्षेत्रीय कार्यालयों और पोर्ट कार्यालयों तथा विदेशों में अपने संपर्क के माध्यम से भारत के विभिन्न भागों से कृषि उत्पादों की प्राप्ति एवं गुणवत्ता नियंत्रण से लेकर गारंटी शुदा सामयिक सुपुर्दगी तक लॉजिस्टिक सहायता उपलब्ध कराती है। तो ये कंपनी हमारे भारत के कृषि उत्पाद, जैसे मैंने बताया गेहूं, चावल, मक्का का इंपोर्ट एक्सपोर्ट और क्वालिटी से संबंधित जिम्मेदारी लेते हुए लॉजिस्टिक सहायता देती है और इंपोर्ट एक्सपोर्ट में मदद करती है। इनके कोयला और हाइड्रोकार्बन में भी ट्रेडिंग होती है और उर्वरक और रसायन की ट्रेडिंग भी करते हैं ये। एमएमटीसी भारत में उर्वरकों का सबसे बड़ा आयातक रहा है। यह तैयार इंटरमीडिया मीडियर और कच्चे उर्वरकों का आयात करता है। एमएमटीसी तीन चार मिलियन टन से अधिक उर्वरकों का।